हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को Neurobion forte टैबलेट के बारे में बताती हूँ। Neurobion फोर्ट डॉक्टर के लिखे गए पर्चे पर मिलने वाली दवा होती है। यह दवाई टैबलेट, इंजेक्शन में मिलती है। पोषण की कमी, विटामिन बी की कमी के लिए मुख्य रूप से इस्तेमाल की जाती है। हाँ, मरीज की उम्र, लिंग व स्वास्थ्य संबंधी जानकारी आधार पर ही Neurobion फोर्ट की खुराक निर्धारित की जाती है। हाँ, यह दवा कितनी मात्रा में दी जानी चाहिए, यह इस आधार पर भी निर्भर करता है कि मरीज की मूल समस्या क्या होती है और दवा को किस रूप में दिया जा रहा है। इसके अलावा Neurobion फोर्ट के कुछ अन्य दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं। Neurobion फोर्ट के दुष्प्रभाव जल्दी ही ख़त्म हो जाते हैं और इलाज के बाद जारी नहीं रहते। अपने डॉक्टर से संपर्क करें अगर ये साइड इफ़ेक्ट और ज़्यादा बदतर हो जाते हैं या फिर लंबे समय तक रहते हैं। यह भी जानना ज़रूरी है कि Neurobion फोर्ट का प्रभाव गर्भवती महिलाओं पर सुरक्षित है और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए सुरक्षित है। Neurobion फोर्ट गोली का कार्य क्या है, आइए जानते हैं। Neurobion फोर्ट का उपयोग बी विटामिन की कमी को रोकने और इलाज के लिए किया जाता है। तंत्रिका तंत्र स्वास्थ्य में सुधार, प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाना। Neurobion फोर्ट को कितने समय तक लिया जा सकता है, यह भी कुछ लोग जानने की कोशिश करते हैं, तो आइए जानते हैं। जब तक डॉक्टर ने आपको सलाह दी है तब तक आप Neurobion फोर्ट ले सकते हैं। हालांकि यह एक सुरक्षित विटामिन बी पूरक है और केवल डॉक्टर से परामर्श करने के बाद ही इसका सेवन किया जा सकता है। आ, क्या Neurobion फोर्ट को रोज़ लेना सुरक्षित है, ये भी कुछ लोग पूछते हैं। तो हाँ, रोज़ाना Neurobion फोर्ट का सेवन करना सुरक्षित है। कभी-कभी हमारे दैनिक भोजन और आहार से आवश्यक पोषक तत्व गायब हो जाते हैं, इसलिए ये पोषण पूरक गोलियां शरीर में पर्याप्त पोषक स्तर और मिश्रित विटामिन बनाए रखने में मदद करती है। तो फ्रेंड्स, आप कोई भी दवाई ले रहे हैं या खा रहे हैं तो प्लीज़ बिना डॉक्टर की इजाज़त के ना खाएं। जब तक आपको डॉक्टर आप जब तक आपको डॉक्टर नहीं लिखते हैं दवाई तभी उसका उपयोग करें। और मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है कमेंट करें, हाँ फॉलो करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और यदि किसी भी दवाई की जानकारी आपको चाहिए होती है आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं मुझसे। और धन्यवाद, thank you.